अगर आप commerce या management के student हैं तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा useful होने वाली है आज के session में मैं आपके साथ discuss करूँगा कि international business environment क्या होता है इसका concept क्या है किन किन चीजों को मिलाकर आपका international business environment बनता है जैसे कि मारे पास दो तरा की environment होते हैं एक होता है micro environment दूसरा होता है आपका macro environment तो इन दोनों को जो combination करते हैं तो वही कहलाता है आपका international business environment तो आज के session में हम इस topic को मतलब international business environment को detail में study करेंगे तो इस्टार्ट करते हैं अपना आज का सेशन तो अगर मैं बात करो International Business Environment ये बना कैसे है तो एक तुसमें चीज है कि आप International Business की बात कर रहे है और दूसरा जो वर्ड है वो आपका Environment तो अगर मैं International Business की बात करता हूँ तो यहाँ पर हम बात करते हैं जब हम Goods, Services या किसे भी Resources का Trade करते हैं अपनी Country के Beyond जाकर मतलब मैं कोई Business करना है कोई Trade करना है, Services को, Goods को Resources को, Sale Purchase करना है लेकिन अपनी Country से बाहर जाकर या दूसरी Country के साथ Trade करना हूँ चीज होगा तो वो मेरा क्या कहलाता है? International Business मतलब कोई भी Economic Activity जो मैं दूसरी Country के Individuals के साथ यहां के Business मैं के साथ करता हूँ तो वो कहलाता है मेरा International Business यहाँ पर सिर्फ हमारी Economic Activities को ही Include किया जाता है Economic Activities में पहली आपकी Goods के Exchange हो जाते हैं दूसरा Services के Exchange और तीसरा आपके Resources तो यह तो हो गया आपका International Business जब आपनी Political Boundary से Beyond जाकर Trade करते हैं और दूसरा वर्ड था Environment तो अगर मैं Environment की बात करूँ जहां पर भी हम Exist करते हैं जहां पर भी हम रह रहे हैं हमारे आसपास के जो भी Living, Non Living Creatures हैं Natural Creatures हैं हमारे कोई Physical Surroundings हैं मतलब हमारे आसपास जो भी आपको दिखाई देता है वो सब कुछ क्या कहलाता है आपका Environment का पार्ट कहलाता है उसी तर जब हम Business की बात करते हैं तो बिसनस आप दूसरे कंट्री के साथ कर रहे हों तो जो चीजें आपको उस Business को एफेक्ट करेंगी आपको एक Healthy Environment प्रोवाइड करेंगी जो कहीं न कहीं आपके Business के उपर Directly Indirectly Effect करें तो यह कहलाएगा आपका International Business Environment तो अगर हम Definition देखते हैं International Business Environment की तो इंटरनेशनल बिसनस इंवार्मेंट रेफर्स तो सेट ओफ एक्स्टर्नल फेक्टर्स बोथ कंट्रोलेबल एंड अनकंट्रोलेबल देट इंफ्लूएंस दा ओपरेशन एंड डिसीजन मेकिंग ऑफ बिसनस इंटरनेशनल ट्रेड एंड इंवेस्टमेंट तो आप यह कह सकते हैं कि International Business Environment को कह सकते हैं कि Set of External Factors होते हैं जिसके अंदर कि आपके Controllable Factors भी हैं और आपके Uncontrollable Factors भी होते हैं जो कि आपके बिसनस के Operations को, आपके Decisions को आपके International Trade को Directly Effect करते हैं इसके अंदर बहुत सारे Elements होते हैं जिसको कि businessman को या किसी organization को किसी firm को ध्यान रखना होता है अपने International Business के अंदर Enter होने के लिए क्योंकि ऐसे Elements होते हैं हमारी हर चीज को Effect करेंगे हमारी Success को हमारी Growth को हमारे Failure को मतलब हर Each and Everything Effected by These Factors तो जब भी कोई Organization International Business में Enter करता है या कह सकते हैं Foreign Market में Enter करता है तो उसको इन Environments का Knowledge होना ज़रूरी है अब हमारे पास तो भी International Business Environment होते हैं हम इसको दो बेस पर Divide कर सकते हैं एक तो होता है हम बात करते हैं External Factors के हिसाफ़ इसको Divide कर दे तो वहाँ पर बात आती है Micro and Macro Environment और दूसरी तरीके से हम इसको Divide करते हैं कि Domestic, Foreign and Global Environment कि जब हमें Environment के Study करनी होती है तो हमें Study के लिए कोई ना कोई Base रखना पड़ता है तो पहला तो Base हम रख लेते हैं कि Micro Environment Versus Macro Environment और अगर हम इसको यूज नहीं करते हैं तो हम दूसरा यूज कर लेते हैं कि Level of Operations के हिसाब से कि हम सबसे पहले अपनी Country में Operations कर रहे हैं फिर हम Foreign में Operations करते हैं तो उसके बाद हम Global Environment की बात करते हैं तो आज के Session में हम Micro and Macro Environment को Discuss करेंगे तो अगर हम Micro Environment की बात करते हैं Micro Environment होता क्या है So it refers to the immediate and specific factors that directly impact a company's operations and its interactions with stakeholders यह कह सकते हो इसके अदर वो factor आते हैं जो कि आपके business को directly और तुरंत effect करते हैं But these factors are within the control or influence of the company itself यह हमारी company को directly effect जरूर करेंगे लेकिन हमारी company इनको तुरंत control कर सकती है तो वो होते हैं Micro Environment के factors आपके Micro Environment के elements आपके मतलब वो environment या वो factor जो आपके business को directly effect कर रहे हैं लेकिन company उनको तुरंत control कर सकती है तो वो आपके कहलाते हैं Micro Environment अब इनके अंदर कौन को ना आता है वो देख लेते हैं सबसे पहले आपके Micro Environment मा आता है आपका customer लिएकि आप देखो चाहे आप service के लिए काम करते हो चाहे आप goods के लिए करते हो कही ना कहीं आप इनको sales customer को ही करोगे So the need, preference and behavior and purchasing power of customers are crucial consideration for business Understanding customer segment and tailoring product services and marketing strategy according is essential हमें पता है कि हमारे customer को क्या चाहिए उसकी demand क्या है उसकी need क्या है तो हम अपने product को उसकी need के हिसाब से उसकी demand के हिसाब से बनाएंगे modify करेंगे और उसके हिसाब से ही अपने जो marketing strategies होती है उनको भी develop करेंगे अब next आता है आपका supplier supplier मतलब अगर आप कोई service prepare कर रहे हो, कोई goods बना रहे हो manufacturing कर रहे हो तो कहीं न कहीं आपको एक raw material की requirement होती है so the availability, reliability and cost effectiveness of suppliers play a significant role in the international business environment अब अगर आपका supplier है वो आपको time per product provide कर देता है raw material देता है अच्छी quality का और कम price पर दे रहा है तो कहीं न कहीं आपका जो एक growth का chance होता है success का chance होता है international business operations में वो increase हो जाता है और अगर वो आपको product time पर नहीं दे रहा अच्छा product नहीं दे रहा है और महंगी cost पर दे रहा है तो वो आपके लिए beneficial नहीं होगा तो इस condition में भी आप इसको अगर देखते होगे आपको अच्छा product मिल रहा है raw material तब तो आप continue करोगे लेकिन अगर वो आपके business पर negative effect डाल रहा है तो वहाँ पर आप ensure करोगे कि आप इसको change करकर ऐसे supplier को select करो जो कि आपको reliability के साब से आप कैसकते है cost effectiveness आपको product provide करे next है competitors analyzing and monitoring the activities, strategies, strength and weakness of competitors is a vital to gain a competitive edge in the international market अब जब आप international market के अंदर enter करते हो तो वहाँ पर आपके competitors होने चरूरी है तो आपको देखना होता है कि आपके competitors की क्या strategy है किस तरह उतने products की sale करता है क्या strength है उसके पास क्या weakness है किस point पर वो आप से weak है और किस point पर आप उससे जादा strong हो तो आपको इन सभी चीजों को analyze करना होता है monitor करना होता है और उसके साब साब देखते हैं कि कौन चैसे factors है जिनका आप benefit उठा सकते हैं अपने competitor के साब से next आपका distributor and intermediaries so these are the channels through the which product and services reach customers अब company ने अगर कुछी product को बनाया तो directly customer को तो नहीं पहुचाएगी कहीं न कि उसके बीच में एक chain established हो जाती है जैसे कि आपका manufacturer इसके बाद आपका wholesaler फिर आपका retailer फिर कहीं आपका आता है last में customer तो यह chain इस तरह चलती रहती है अब अगर आपकी chain है आपके distributor है आपके intermediaries है वो effective ही है efficient नहीं है आपके product को customer को on time पहुचाने में तो वो आपके लिए एक negative environment create करेगा तो हाँ पर आप इनको भी change कर सकते हैं इनको कह सकते हैं effective बना सकते हैं और इनका खुद ऐसे selection करो कि जो कि आपके हिसाब से better हो तो यह होता है आपके distributors और intermediaries next आपका shareholders and investors अब कोई business है कोई भी firm है उसको पैसे चाहिए होते हैं अपनी need को पूरा करने के लिए तो पैसे आते कहां से हैं या तो shareholders के थुरू पैसे को arrange किया जाता है funds का arrangement होता है या फिर हमारी जो investors होते हैं उन से उन चीजों को arrange किया जाता है अब अगर कोई चाहता है कि उसके पास हरदम cash available है उसको जो financial stability है उसकी strong रहे तो उसे अपने काम को अपने जो भी work है financial का उसको transparent रखना होगा एक अच्छी governance का use करना होगा जिसके तो कि सारे shareholders और investors satisfy रहें उनकी expectation से काम करेगा वो क्योंकि अगर हमारे shareholders खुश है हमारे investors खुश है तो कहीं न कहीं हमारे पास हरदम financial stability होती है वो हरदम maintain रहेगी नेक्स्ट है आपका employees अब कोई भी form है चाहे आप service industry की बात कर लो चाहे आप goods industry की बात कर लो manufacturing की बात कर लो वहाँ पर आपके final product को तयार करने के लिए हमें employees की need होती है अब employees कैसे होंगे हम देखेंगे कि हमारे employees के पास skills है या नहीं है हमारे पास कितना workforce available है हमारे employees satisfy है भी हमारे काम से या नहीं है पिर देखेंगे कि हमारे पास कितने rules regulations होते हैं employees के regarding हमारे पास labors के regarding उन सभी का ध्यान रखा जाएगा तो अगर हमारा human resource हमसे satisfy है तो हम एक operations को successfully कर पाएंगे deal कर पाएंगे अपने business को expand कर पाएंगे बट अगर हमारे employees ही हमसे खुश नहीं है satisfy नहीं है तो कहीं नहीं इसका negative fact हमारे business पर देखने को मिलता है तो यह भी देखना होता है कि हम ऐसी activities करें सारे ऐसे decisions लिए जो कि हमारे employees को satisfaction level को increase करें और जिसके थूँ कि हम उनको full skill provide कर सकें उनके जो भी rules regulations होते हैं उनको follow करें और उन्हें एक अच्छी खासी salary provide करें जिसके थूँ कि उपना 100% हमारे organization को दे सकें अब इसके बाद देखते हैं कि macro environment क्योंकि अभी तरह हमने बात करी micro environment जिनको कि हमारी firm directly control कर सकती है और उनका हमारे firm पर directly effect भी देखने को मिलता है बट यह उसे थोड़ी से अलग है so it refers to the broader external factors that are beyond the direct control of a company but have a significant impact on its operations तो इसका हमारे company को operations पर impact देखने को मिलता है directly लेकिन इन factors को हमारी company हमारी organizations control नहीं कर सकती है तो इसके अज़र कौन कौन से factors होते हैं उनको देखते हैं तो सबसे पहला है आपका economic factor अब economic क्या आजाएगा economic conditions such as GDP gross domestic product like आपका inflation महंगाई, interest rates आपको bank provide करते हैं आपके exchange rate जब आप दूसरी country से तरेड करते हो तो आपके currency इसको आपको exchange करना होता है उस country की fiscal policies आपका impact international business decisions market opportunities and financial performance तो सारी वो चीज़ हैं जो कि economic conditions के अंदर include करी जाती है और इनको आप कभी भी directly control नहीं कर सकते हैं मैं बात करूँ कि अगर आपको मैं कह दूँ कि आपको inflation को control करना है interest rate को control करना है exchange rate को control करना है तो इनको कोई organization कोई firm control नहीं करती है यह automatic international business के अंदर international जुमारी market है वहाँ पर demand और supply के साफ से इनका fluctuations चलता रहता है और वही इन चीज़ों को decide करते हैं या फिर अगर कोई करेगा भी इनको control तो वो उस countrys की government कोशिश करेगी कि किस तरह उनको control करना है बट किसी भी business के लिए इन चीज़ों को control कर पाना impossible है नेक्स्ट एप political and legal factors तो गॉर्मेंट regulations, political stability, trade policies, tax regulations intellectual property protections, legal frameworks, affect international business operation and market access तो जब भी आप किसी दूसरी country के अंदर enter करोगे तो आपको देखना पड़ेगा कि वहाँ की government के क्या rules है regulations regarding to trade वहाँ की political जो भी party से कितनी stable है वहाँ पर tax की क्या policies है tax के regulations क्या है अगर वहाँ पर आपके कोई intellectual properties को चोरी करता है, उसका use करता है तो वहाँ पर किस तरह आप उसको protect करोगे legal framework क्या है उस country का किस तरह वहाँ का judiction काम करता है तो यह सारी चीज़ें आपके business को effect करेंगे, लेकिन इनको भी आप directly control नहीं कर सकते है लेकिन यह कही न कहीं आपके business को directly effect करती है, example भी आप tax लगा लो, अब इंडिया में अगर किसी आपका income के उपर 30% tax है और जैसे आप तूसरी country में enter करते हो वहाँ पर 50% tax है तो कहीं न कहीं आपको जो profit हो directly decrease हो जाएगा कि आप आपको 30% comparison 50% tax पे करना पड़ेगा तो यह factors होते हैं आपके political and legal factors अब next है आपका social cultural factor अब इसके नदर आते हैं आपके cultural norms social values customer behavior demographics and lifestyle trend differ across country and influence market demand marketing strategies and product localization अब इंडिया के अंदर आपके culture अलग है आपके social value अलग है यहाँ पर customers का behavior भी अलग है demographics भी अलग है लिकिन जैसे ही आप दूसरी country के अंदर enter करोगे वहाँ के लोगों की choice वहाँ का taste, वहाँ का culture वहाँ का norms, वहाँ की market सब कुछ अलग मिलेगा आपको और आप अपने हिसाब से वहाँ की market को वहाँ की human resource को, वहाँ की customers को change नहीं कर सकते हैं तो आपको वहाँ पर देखना पड़ेगा कि आप किस तरह अपने आपको ही change करो क्योंकि वहाँ की यह दो भी आपके social cultural factors होते हैं यह आपके business को directly effect करते हैं तो वहाँ पर आप उन factors को change नहीं कर सकते हैं तो आप कोशिश करोगे इन directly आप खुद को ही change करकर वहाँ की हिसाब से adjust हो सको नेक्स्ट टेक्नोलजिकल factors तो टेक्नोलजिकल एडवांसमेंट डिस्टलाइजेशन कम्यूकिशन सिस्टम ट्रांस्पोर्टेशन इंफ्रसेक्ट्चर इनोवेशन एंड इंपेक्ट इंटरनाशनल बिसनस ओपरेशन आप जब आप किसी दूसरी कंट्री के अंदर जाओगे तो वहाँ पर आप देखोगी कि आपके पास कम्यूकिशन का सिस्टम क्या है हो सकता है इंडिया के अंदर आपके पास ऐसे कम्यूकिशन सिस्टम हो जो काफी effective है लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो सिस्टम आपको दूसरी कंट्री में भी available हो वहाँ का transport infrastructure किस तरह का है वहाँ का innovation किस तरह के है वहाँ पर वहाँ पर distillation कितने level पे है वहाँ पर paper पे काम होता है या आपका electronic media में काम होता है तो मतलब भी सारे ऐसे factors हैं जो कि आपके business operations को effect करेंगे जब आप किसी दूसरी market के अंदर enter करोगे यहाँ पर भी आप इनको change नहीं कर सकते क्योंकि आप दूसरी country में trade कर रहे हो तो वहाँ पर आपको खुद को ही change करना होता है condition और situation के हिसाब से नेक्स्ट है environment factors तो environment concerns sustainability practices climate change policies and regulations influence international business practices अब हर country क्या कर रही है कि वो कोशिश कर रही है कि हम किस तरह rules, regulations, policies को बनाएं जो कि हमारे climate को negative effect ना दे हमारे जो sustainability है वो बनी रहे हमारे जो environment वो clean रहे एक ऐसा environment कर सके जो कि हमारी life के लिए healthy environment कर सके अगर कोई industry लगा रहा है तो pollution create ना हो अगर फिर भी कोई pollution create हो रहा है तो किस तरह उसको reduce किया जा सके और अगर कोई pollution create कर रहा है कोई industry लगा भी रहा है तो उसके वहाँ पर एक CSR का concept होता है कि social corporate responsibility तो मतलब बहुत सारी ऐसी चीजे हैं जिनकों की हम change नहीं कर सकते हैं इनकों में adopt करना होता है दूसरी country के हिसाफ से और लास्ट आपका global geopolitical factors तो यहाँ पर आपके जो world level पर जो भी हमारे कह सकते हैं organizations हैं उनको include किया जाता है जो कि आपको trade को support करते हैं तो like जिसे आपका global events कोई हो रहा है geopolitical tensions हो रही है trade agreements हैं आपके या international relations है वो सारे आपके effect करते हैं आपके business operations को यहाँ पर जिसे आपका WTO है अगर WTO ने आपके signatory हो उसने कोई rule बना जिए तो आपको follow करना पड़ेगा उसको यह नहीं कि आपसे मना नहीं कर सकते अब हो सकता है किसी दो countrys के 20 में आपस में कोई war चल रही हो तो उस condition में भी आप उसकी war को खतम नहीं कर सकते तो कहीं नहीं कहीं वो आपके business को directly effect करेगा उसके अंदर वो सारे factors include किये जाते हैं So I hope आपको सारे points clear हो गए होंगे कि business environment होता क्या है तो अगर मैं short में बताऊँ जो भी factors आपके international business को effect करते हैं वो कहलाते हैं आपके international business environment इसके अंदर आपके दो तरीके के factors होते हैं एक होता है micro level environment दूसरा होता है macro level माइक्रो में वो factors होते हैं जो कि business को effect भी करते हैं लेकिन उनको आप control कर सकते हैं लेकिन अगर मैं macro की बात करता हूँ तो macro में वो हमारे business को effect करेंगे बर उनको हम control नहीं कर सकते I hope आपको सारे points clear हो गए होंगे अगर आप कोई issue है कोई doubt है तो आप comment section में comment करकर मुझे पूछ सकते हैं और अब आप मुझे मेरे instagram और telegram पर follow कर सकते हैं तो मिलते हैं जल्दी ऐसी और वीडियो से साथ so stay tuned stay connected with scoremax